प्रहाटाइम्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बोल आइकोन दबाना ना बोलें महिस लाब दिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाटाइम्स एक रात में दो घरों के दर्वाजी की कड़ी तोर कर लाखों रुपे के सूने की गिवर 4000 रुपे कैश्ट चोरी की घट्ना से इलाके में काफी दहशत का महौल बना हुआ है यह चोरी की बार दात खरडी गाउ में हुई है आपको बता देखिए शत्रुकांत बाला राम गोजले के घर में रात में चोरों ने गहनों पर हाथ साफ कर दिया और इसी तरह से रामदास पाटिल के घर में भी दर्वाजे की कड़ी तोड कर चोर घर में दाखिल हुए मगर चोरों को रामदास पाटिल के घर में ना ही कोई कैश्मिला और ना ही कोई जेवर यहां से ये मायोध सी लोटना पड़ा शत्रकांत बालाराम गोजली ने बताया है कि अपनी नाइट डेटी पर वो गए हुए थे और उनके परिवार के लोग किसी रिष्टिदार के घर गए थे और घर में कोई नहीं था इसी का फाइदा उठाकर चोरों ने रात के अंधेरे में ताला तोड़ कर कबाट में रखे लाखों रुपे के सोने के जिवर और चार हजार रुपे कैश्ट लेकर ये चोर फरार हो गए और चोरों ने इनके घर का भी दर्वाजे की कड़ी काट दी और कबाट में रखे सारे सामान विखेर दी है मगर चोरों को यहाँ पर ना कैश मिला ना ही जेवर मिला इस पूरे मामले में शत्रुकांत बालाराम गोंदली ने शील्ड आगर पुलिसी स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई है और पुलिस इस पूरे मामले की आगे जाच पड़ताल कर भी है कि अजसे तो आउमे तो आप लोग रात में घर पर नहीं थे कहा अवरगार है तो लोग रात में घर पर नहीं था नहीं था कि ममारा अच्छ कहें नेवाराजा तोड़ा गया है या है तॉपूरा तळा की आख और नेधिस ने steak कोई पार्टिल करके औरrik में परक्त कर Protest आकि तूटल एमांट कितने का रहा होगा लगा रहा कि रके तो यह इसको ऑना झाल झाल